हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे सभी को। मैं हूं वंदना तिवारी, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे चैनल bandana ke viyanjan में। तो आज हमने अपनी रसोई में बनाए थे गोभी के बहुत ही स्वादिष्ट चटपटे एवं kurkure pakode। तो बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होते हैं। एक बार इस तरीके से आप ज़रूर बना करके देखिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस तरीके से आप बनाते हो। मैंने इस तरीके से बनाया तो मुझे खुद यकीन नहीं हो रहा था कि इतने स्वादिष्ट भी Gobi ke pakode बन सकते हैं। तो एक बार आप पूरा तरीका ज़रूर देखिएगा। और हम खट्टी मीठी चटनी के साथ भी बनाएंगे, तीखी और मीठी चटनी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ी सी गोभी ले ली थी, इसको धोकर रख दिया था। सब्जियों को तो वैसे भी हम फ्रिज में या ऐसे ही स्टोर करते हैं तो धोकर ही रखते हैं। और ये मैंने इसके बड़े-बड़े पीस काट लिए थे, इसे छोटा नहीं काटना है, इसे बड़ा ही काटना है। एक यहाँ पे बड़े बर्तन में मैंने रख दिया था पानी गर्म करने के लिए। इसमें डाल दिया है नमक आधा चम्मच और इसी में जो अपनी गोभी है वो भी डाल दी है। अब इसे हम दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ही पकने देंगे। सिर्फ दो मिनट के लिए ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। अब जब तक हम गोभी हमारी पक रही है, हम इसके लिए चटनी तैयार करते हैं। इसमें मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर, चार से पाँच हरी मिर्ची, दो से तीन लहसुन की कली, अदरक और जीरा, नमक स्वादानुसार, और इसमें ढेर सारा डाल दिया है हरा धनिया। इसकी डंडियाँ नहीं निकाली हैं, चटनी में डंडियों से ही स्वाद आता है। इसकी हम चटनी बना करके तैयार करेंगे। इसको हम पीस लेंगे और ये हमारी हरी चटनी बनकर तैयार है। सादा सिंपल चटनी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, चाहे इसे पराठे के साथ खाओ या पकौड़ों के साथ। तो इसमें से थोड़ी चटनी हम एक कटोरी में निकाल ली है हमने, थोड़ी सी इसी में हमने मिक्सी के जार में ही डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गुड़। आप चीनी भी डाल सकते हो, लेकिन गुड़ से इसका बहुत ही स्वाद है जो बढ़ जाता है और ये तीखी और मीठी चटनी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बना करके देखिएगा। और ये हमारी दोनों तरह की चटनी भी बनकर तैयार है। ये भी हम एक बर्तन में निकाल के अलग रख देंगे। अब चलते हैं अपनी गोभी की तरफ। गैस को हमने कर दिया है बंद और ये गोभी भी हमारी पक चुकी है। हमें पूरी नहीं पकाना है, हमें फिफ्टी परसेंट ही पकाना है। ऊपर से थोड़ी सी मुलायम हो जाए। ये देखिए ऊपर से अच्छी सी थोड़ी सी मुलायम हो चुकी है और इसे हमने निकाल लिया है छलनी से एक प्लेट में। और ये देखिए कितनी शाइनिंग वाली लग रही है, बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में भी। चलिए तब तक ये इसका पानी है सूख रहा है, इसके लिए हम मसाला तैयार करते हैं। इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, अदरक, दो से तीन लाल मिर्ची और दो हरी मिर्ची, जीरा एक चम्मच, नमक स्वादानुसार डाल करके इसको मैंने सूखा ही मसाला से पीस लिया है। थोड़ा दरदरा सा, बारीक बिल्कुल नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा ही रखना है। इसका जो स्वाद है बहुत ही बेहतरीन आने वाला है। थोड़ी सी इसमें हींग भी डाल देना, मैंने आपको दिखा नहीं पाई थी। अब इसको हम गोभी को ले लिया है एक बड़े बर्तन में, जिसमें हमने इसे उबाला था, उसी में हमने डाल ली है गोभी। और जो मसाला बनाकर तैयार किया है वो भी हमने इसी में डाल दिया है। इस मसाले को कर देंगे गोभी के साथ अच्छी तरह मिक्स।
अब इसमें हम डालेंगे बेसन। तो इसमें मैंने ये नॉर्मल जो चमचा होते हैं सब्ज़ी बनाते हैं वही लिया है। इससे मैंने दो चमचे डाल दिया है बेसन और आधा चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे अरारोट। आप चाहो तो इसकी जगह चावल का आटा या सूजी बारीक कर करके थोड़ी सी सूजी जो होती है नॉर्मल उसे मिक्सी में चला करके भी ले सकते हो, चावल का आटा भी ले सकते हो। मेरे पास अरारोट रखा हुआ था तो मैंने सोचा इसे डाल करके देखी तो इससे बहुत ही अच्छा स्वाद भी आया था, kurkure भी हो गए थे। अब जो मिक्सी के जार में हमने चटनी बनाई थी उसी में ले लिया है पानी और इसमें पानी थोड़ा थोड़ा करके डाल दिया है। अगर बेसन की ज़रूरत पड़े तो हम बाद में थोड़ा सा और मिला लेंगे। और ये हमने अच्छी तरह कर दिए हैं मिक्स। ये थोड़ी सी गोभी हमें दिख रही है, ज़्यादा भी बेसन नहीं डालना है। आधा चम्मच से हमने आधा जो चमचा था वो और ले लिया है बेसन और इसमें हल्का हल्का पानी डाल के इसे मिक्स करते जाना है, ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाना है। इसमें कलर के लिए डाल दी है थोड़ी सी हल्दी, जिससे कि इसका कलर भी बहुत ही देखने में अच्छा लगे। और ऊपर से डाल दी थोड़ी सी कसूरी मेथी। आप और तीखा खाना पसंद करते हो तो इसमें लाल मिर्च ऊपर से और डाल सकते हो। और इसमें डाल दिए एक प्याज जो लंबाई में काट ली है और इसे हाथों से मैश कर दिया, जो उसके लच्छे हैं तो अच्छी तरह छूट जाएँ और सारे पकौड़ों में चिपक सकें। ये देखिए तो तैयार है हमारा पकौड़ों पकौड़े बनाने के लिए घोल तैयार है। देखिए बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार, तो यकीन मानिए एक बार इस तरीके से आप बना करके देखिए, फिर मुझे बताइएगा कैसे लगे। और ये कढ़ाई में रख दिया तेल गर्म करने, इसमें ही अपने पकौड़े सेकेंगे। तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो देख लेते लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। और भी नई नई वीडियो देखने के लिए, झटपट से आसान से तैयार होने वाली रेसिपी देखने के लिए चैनल पर बने रहिएगा। और ये हम इसमें एक एक पकौड़े उठा करके डाल देंगे, एक एक जो गोभी के पीस है वो उठा करके डाल देंगे। और ये देखिए इसका कलर चेंज होने तक इसे सेकेंगे। बहुत ही कम समय में बहुत ही बेहतरीन नाश्ता बनने वाला है। अगर एक बार इस तरीके से आपने किसी को भी बनाकर खिला दिए तो यकीन मानिएगा वो भी आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं जाने वाला है। वो भी यही पूछने वाला है किस तरीके से आपने बनाए। और इन्हें कुरकुरा होने तक इसी में तेल में सेकेंगे। और ये एक हमने निकाल लिए हैं ये, इससे हम एक्स्ट्रा जो तेल है वो निकल जाएगा। इसी तरीके से हम इसमें और भी अपने पकौड़े हैं गोभी के जो डाल देंगे। तो तैयार है हमारे सर्दियों में गर्मा गर्म Gobi ke pakode. से आप चाय के साथ खाओ या चटनी के साथ, हर किसी के साथ ही बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली है। तो ज़रूर बना करके ज़रूर देखिएगा। तो देखिए देखने में भी कितने स्वादिष्ट लग रहे हैं, इतने ही ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट बने थे। मुझे भी यकीन नहीं हो रहा था कि इतनी स्वादिष्ट पकौड़े बनने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अपना तरीका मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you.